Hello everyone, तो बच्चों इस वीडियो में हम कैपसितन के कुछ कोशन करेंगे, ठीक है तो काफी important questions हैं, तो चलो एक एक करके questions start करते हैं, पहला question क्या है हमारे पास, पहला question हमारे पास, two charge spherical conductors of radii R1 and R2, when connected by a conducting wire, acquires charge Q1 and Q2, find the ratio of their surface, find the surface charge density in the terms of radii, देखो क्या कह रहा है हमारे पास question में, question कह रहा है कि हमारे पास क्या है, दो spherical conductors है, एक spherical conductor है, यह माल लेते हैं, और एक यह माल लेते हैं, ठीक है, इसका, इनका radii कितना है, इस वाले का radii है R1, इसका radius कितना R1 है, और इस वाले का radius है R2, ठीक है, कह रहें कि इनको एक conducting wire से connect किया, जैसे conducting wire से connect किया, उसके बाद आया, इस पे charge कितना Q1, और इस वाले पे charge कितना आ गया, Q2 आ गया, अब पूछ रहे हैं, इनके surface charge density का ratio पूछ रहे हैं, ठीक है, तो देखो, अब जैसे हम conducting wire से इसको connect करेंग तो क्या होगा बेटा, इनका potential क्या हो जाएगा, सेम, क्यों होगा potential से, potential इसलिए सेम होगा, क्योंकि जैसे हमने conducting wire से connect किया, तो दोनों पे charge एक पे Q1 और Q2 आया, उसके बाद चार्ज बढ़ नहीं रहा, तो इसका मतलब, दोनों का potential क्या हो चुका है, एकोल हो चुका है, ठ क्या हो जाएगा, क्यों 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 क सब्सक्रीघेर यह टो सिगमा क्या होगा और सब्सक्रीघिवला की सब्सक्राइब iso % 4 pi से 4 pi क्या हो गया minor do sigma 1 by sigma 2 क्या हो जाएगा वेटे यह r2 का स्क्वार उपर चला जाएगा q1 into r2 का स्क्वार अपॉन q2 इंटू R1 का स्क्वार, अच्छा Q1 by Q2 को क्या लिख सकते हैं, R1 by R2 लिख सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, Sigma 1 upon Sigma 2 is equal to R1 by R2 into R2 का स्क्वार upon R1 का स्क्वार, R1 से 1 स्क्वार कैंसल, R2 से 1 स्क्वार, तो इनका जो सर्फेस चार्ड डेंसिटी है, उनका रेशियो किसके बराबर आजाएगा, Sigma 1, Sigma 2 का रेशियो क्या जाएगा, R2 by R1, ठीक है, तो यह हमारा सर्फेस चार्ड डेंसिटी का रेशियो मिल गया, in the terms of radius, किसके टेंस में मिल ग क्या क्या रहा है, the graph shows the variation of charge versus potential difference, ठीक है, यहां पर किस किस चीज का graph है, charge और potential के वीच का graph है, ठीक है, आगे क्या क्या रहा है, for the two capacitors C1 और C2, दो capacitors है, जिनका capacitors C1 और C2 गीवन है, both the capacitors having same plate area, plate area क्या है, same, sorry, separation क्या है, same, plate separation क्या है, same, लेकिन plate area क्या है, C2 का plate area क्या है, ज्यादा है C1 से, ठीक है, तो पहले ज़रा ध्यान से, capacitance क्या होता है, a, epsilon not by b, ठीक है, तो यह तो constant है, और इस वाले question में यह भी constant भोल गया गया, क्योंकि plate का separation, same है, अच्छा, तो दिख रहा होगा कि capacitance area पे dependent है, इसका मतलब जिसका area ज्य होगा, मतलब second वाले का area ज्यादा है, तो second वाले का क्या होगा, capacitance भी ज्यादा होगा, ठीक है, अब यहाँ पर आगे क्या कह रहा है, which line a और b corresponds to C1, y, देखो, C2 क्या है, ज्यादा है, C1 क्या है, C2 क्या है, C2 क्यों है, C2 ज्यादा है, क्योंकि इसका plate का area ज्यादा था, plate का area ज्यादा होने के और जैसे, उसका capacitance क्या होगा, अब यहाँ पर एक और चीज़ देखते हैं, आपने पढ़ा था, Q is equals to CV, तो C is equals to क्या जाएगा, Q by V, मतलब अगर मैं इसका slope की बात करो, Q by V का जो slope है, वो कौनसी quantity को दे रहा है, वो capacitance को दे रहा, ठीक है, तो जो इनके ज स्लोप यह है, और A का stop यह है, अब देखो, दोना में से Slope जादा किसका है, A का स्लोप है भी का overlap क्या है, कम है, जब A का slope जाएगा है, तो इसका, कैपसिटरण स्लोप है, 25, कहन सा था, C क्या था, सी न क्या था, कम था, तो यहाँ पे जो सीटू है यह कौन सा हो जाएगा बिटा तो यह वाला हो जाएगा सीटू और यह वाला हो जाएगा सीवन ठीक है तो पूछ रहें ए और बी दुनों में से सीवन को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है तो बी रिप्रेजेंट कर रहा है किसको सीवन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि तो B किसको रिप्रेजेंग कर रहा है C1 को और A किसको रिप्रेजेंट कर रहा है C2 को ठीक है चलो next question करते हैं next question है the net capacitance of three identical capacitors in series is one farad ठीक है निकल लेते हैं तो क्या जाएगा 1 by C plus 1 by C plus 1 by C क्योंकि आइडेंटिकल ने तो बराबर होगे क्या तो यह पूरा सॉल्फ परके कितना हो जाएगा यह हो जाएगा फिटे 3 by C इस सीरीज में कितना है वन है तो सी की वैल्यू कितनी आ गई 3 Pico Farad मतलब तीनों का जो capacitance वो कितना है बिटे 3 Pico Farad है अब इनको parallel में लगाना है तो आपको पता parallel में direct simply add हो जाता C1 plus C2 plus C3 तो क्या हो जाएगा 3 plus 3 plus 3 हो जाएगा जो क्यों हो जाएगा कितना 9 Pico Farad यह हो जाएगा ठीक है अब आगे क्या किया रहा है हमने parallel में तो निकाल लिया ठीक है पाइंड रेश्यो ओफ एनर्जी इस स्टोड इन दो कॉन्फिए टू कॉन्फिग्रेशन इफ दे आर बोध कनेक्टेट तूस सेम सोर्स के रहे हैं कि एनर्जी का रेश्यो निकालना है जब वो सेम सोर्स के साथ कनेक्ट करेंगे तो च्वाएल के लिए क्या जाएगा हाफ तो आप सीपी वी स्क्वार ठीक है रेश्यों ले लिंगे तो तो सी से जो सी कैंसल नो सुरी हाफ से हाफ कैंसल वी स्क्वार से वी स्क्वार कैंसल तो क्या मिलेगा सीज में अपान पारलल मैं ए मैं तो यह जाएगा सी एसज में एक एक बिलेटल में कितने थीusive पर फिर वोज कितना एगा तो अगर पारलल अपन सीरीज पूछते तो 9 बाइब वन हो जाता है लेकिन सीरीज अपन पारलल निकाल लिया हमने ठीक है बेटा चलो नेक्स कोशन करता हैं कोशन नमबर फूर ठीक है अगला कोशन है चलिए नेक्स कोशन है कि आगला कोशन है नेट्वर्क आपको क्या गीवन है पूर नेट्वर्क नेट्वर्क दे रखा है सब क्या क्या पर सिटना तो फिफ्टीन माइक्रोफारिट इस कनेक्टेड अक्रॉस ऑंडर्ड वोल्ट बेटरिल थिक इस तरीके से कनेक्ट कर रखा यह कितना है यह 15 है और यहां से हमने चार्ज भेजा यहां से यह चार्ज इस पॉइंट पर जाके इस पॉइंट पर जाके दो भागों में बढ़ गया इधर और इधर अब देखो जो यह वाला चार्ज जा रहा था इस तरीके से वही चार्ज इसमें जा रहा है वही चार्ज इसमें जा रहा है इसका मतलब यह तीनों के तीनों में चार्ज सेम जा रहा है और सेम जा रहा है तो इन तीनों का कैपसिटन्स कितना हो जाएगा वन बाइफ फिफ्टीन प्लस वन बाइफ फिफ्टीन कितना हो गया 3 by 15 काटेंगे तो 1 by 5 ठीक है तो कितना हो गया 5 यह इन तीनों का कितना हो चुका है वेटे इन तीनों का हो गया 5 माइक्रो माइक्रो था माइक्रो इन तीनों का 5 माइक्रो फैरेड हो गया इन तीनों का अभी यह फाइव और यह 15 आपस में कैसे हैं पैरलल में तो नेट कैपेसिटेंस क्या मिल जाएगा विटें इस तरीके से आड़ कर देते हैं तो यहां पे भी हमने आड़ किया तो कितना मिला सी नेट किसके वरावर मिला भी टाम है यहां पर सी नेट के मिला 20 माइक्रो फैरेड तो सी नेट पूछा था कितना हो गया 20 माइक्रो फैरेड अगला वाला पाट क्या कहा रहा है था चार्ज पूछा अब जड़ा देखो इस तरीके का नेट्वर्ग बना हुआ है कि यह 100 ऐसा लगा हुआ है ठीक है और यह कि है सी फोर ऐसा है कि है सीफोरे सैना और इसके साथ यह लगा हूआ यह पूरा तही आपके का नीचे वाला बर्न ना-ट बटेंशिल änd ऑ प्यों लगा लेता हूं क्या सी वी कितना है 15 वी कितना है 100 तो यह माइक्रो कुलाम में आ जाएगा तो क्यों कितना हो गया 1500 100 माइक्रो वारेट अगर आप कुलाम में निकलना चाहिए तो 10 तो इंटी पर मैनीस शिक्स से आप मैंटीपाय कर लेंग चलो नेक्स कोशन करते हैं कि यह दो नेक्स वोश्चन यह नेक्स वोश्चन क्या किया रहा है next question, three capacitors each of capacitance 9 picofarad, ठीक है तीन capacitors है हमारे पास, तीनों 9 picofarad के हैं, are connected in series, series में लगा रखे हैं, इस तरीके से लगा देते हैं, एक ये हो गया, दो ये हो गया, तीन, ये इस तरीके से, तीन को हमने कैसे लगाया हुआ वा विटे, series में लगा रहा है, what is the total capacitance of the combination, ये अगर 9 है, ये 9 है, ये 9 है, तो capacitance का जाएगा, 1 by C is equal to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3, ठीक है, तो 1 by C, कितना है, 1 by 9 plus 1 by 9 plus 1 by 9, जो कि हो जाएगा, 3 by 9, तो 1 by C is equal to क्या जाएगा, 3 by 9, ये से काटते हैं, तो क्या जाएगा, 3, 1 by 3 मतलब, तो C की value क्या जाएगी, 3 picofarad, ठीक है, तो net capacitance कितना हो गया, 3 picofarad, ठीक है, तो total capacitance पूछा गया, तो net capacitance क्या जाएगा, 3 picofarad, what is the potential difference across each, if the combination is connected to a 120 volt, देखो, इस question में, इस वाले part में, बहुत जादा calculation करने की जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, calculation करने की जरूरत, कह रहा है कि अगर हम इसके across 120 volt का क्या लगा दें, supply लगा दें, ठीक है, 120 volt, ठीक है, तो दो तरीके से मैं निकाल देता हूँ, जैसे पहले वाले में तो क्या है, पहले वाले में कि आपको इसका potential निकालना है, V1, इसके across V2 हो गया, इसके across V3 हो गया, ठीक है, आपका total capacitance पता है आपको, आपको potential पता है, आप total charge निकालो, पहला काम जो बता रहा हूँ, total charge निकालो, Q equals to CV, ठीक है, अब यही चार्ज इसमें जा रहा है, यही चार्ज जिसमें जा रहा है, तो इसके across आपको capacitance मिल गया, इसके across आपको potential यह चार्ज मिल गया, तो आप इसके across voltage निकाल लेना, ठीक है, तो यह तो इसके across voltage कितना है, 120, और इनका capacitance equal होने की वजह से जो यह potential है, वो सभी में क्या हो जाएगा, बराबर divide हो जाएगा, ठीक है, तो short method है कि अगर आपने देखा कि यहां पर क्या है, सभी का capacitance क्या बराबर है, capacitance बराबर होने की वो जैसे जो potential है, वो तीनों में equal divide हो जाएगा, कितना मिलेगा, तो कितना मिलेगा, फॉर्टीवॉल्ट, थेक है तो पहले वाले में 40S, दूसरे वाले की यह यहान नेक्स्क्राइब पास थի आइडेंटिकल क्यापर सितल्स why अ हमारे पास थी तो पहला काम करते हैं मतलब मैं इसमें पहले सेकंड वाला पार्ट निकाल रहा है एक्विवलेंट क्यापसिटन्स निकाल रहा है लोगे पहले सभी कितनी है सिख सब की वैल्यू कितनी है बिटा 6 है ना, तो ये भी 6 हो गया, ये भी 6 है, अब देखो क्या होगा, यहां से चार्ज जाएगा, ये चार्ज इस पॉइंट पर जाके दो भागों में डिवाइड हो जाएगा, कुछ इधर डिवाइड हो जाएगा, जो चार्ज इसमें जाएगा, इसमें जाएगा, इसमें जाए 都 app लोगें क्यों हो गए हैiro выпуск के चार्ज कर रहा है इस वजए से यह दोनों कैसे होग Issue आप जाएंगे सिरीज में और इसका है इसका विसे तो इन दोनों का Net Capacitance कितना आ जाएगा बच्चे हों इन दोनों का Net Capacitance आ जाएगा 3 Micro Farad ठीक है तो अभी मैं इसको तोड़ा और अच्छा डाइग्राम बनाओ इसका तो एक ऐसा बन गया और एक ऐसा बना हुआ है और यह यहां पर हमने बैटरी लगा दी ठीक है तो देखो मैंने जो इसका सॉल्व किया इसका तो यह तो आगया 3 Micro Farad आया ठीक है इस वाले का तो 6 Micro Farad गीवन ठाई ठीक है और यहां पर 12 वोल्ट की बैटरी लगी बात समझ रहे हो तो पहले मैंने क्या किया था है सी वन और सी डू का केसे चाहिए के बराबर आरा ठीक इभा कि हमें क्या निकालना पहले की चार्ज निकालना थे विंडांगे आदरी क्र橋 वेल्टेज की क्या इसको प्रम वेल्टेज के हो जाएगी बाटरी गैस पॉस्टो यह मतलब सिम्सक्राइब फ्रीबन का इसमय क्या जाएगा 3 की होता है एंट भाल व्याज सब्सक्राइब कितना हो गई हे जाएगा प्रो कलम इसको क्या चेह रहा हें फ्रीअ wanna q2 गाल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ जाएगी कि वेल्य आजाएगी सीवी कितना है आट वैंट कितना है ट्वल्व कितना है विटेंग गटें टू इसेवंटी टू माइक्रो तो पहला पाट तो यही था पूछ रहा चार्ज ऑन इच कैपेसिटर दोनों के आपेसिटर में चार्ज की वेल्यू पूछता करने हैं दोनों के लिए फिर सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब कितना हुआ तो इसको एड़् करेंगे तो कितना जाएगा आई three plus six nineeremiICAF ठीक हैं तीसरा जो पार्ट है वो क्या क्या रहा है तो सिंसरा क्या क्या सिख है एनर्जी स्टोरर इन दो इस में कितनी एनर्जी इस्टोर रही है तो इसमें wait हम रहा है पैसरे french we have I use nearly half see V i square use कर लेता हूं ठीक है बेटा तो हाफ हो गया सी कितना है नाइन क्योंकि इसका नेट केपसटेंश कितना है 9 यह एंट्ट थे पार-6 क्यों क्योंकि micro में गिवन था वी कितना है वी 12 था 12 इन्टो 12 ठीक है तो यह जाएगा इसको काटते हैं इसको मिल्टिप्लाइब करेंगे किना जाएगा इंटु 10 तो दी पार माइनस 6 जूल ठीक है अगर साइंटिफिक नोटिक्शन में लिखें तो दो यहां पर पॉइंट लगा लेता है तो 6.48 इंटु 10 तो दी पार माइनस 4 जूल इतनी एनरजी इस नेटवर्क में थेक है ठीक है चलो नेक्स कोशिन करते हैं इसको हटाते हैं क्या कहया रहा है कुशून में और स्लाब अभीन उव युद्य हरते हैं के एक्या के रहा है च्डालम केरें और सिटारागरेंस पंपशेंटु यह ऑर कार्य प्सक्या का बार्लोरोहिशन क क्या इक पास है एक पार्लोट प्यात्कशिटर है तो studies n इन पिशा के दूरे कैंगे बिच की दूरी है ृफ llama टीक है इसके बीच में हमने एक डायलेक्रिक मीडियूम रखा किया रखा दीत dress out कर एक तक मैं एक क्या रख दिया? इसके तिकने सथिकने सब्सक्राइबस कि नह installations कितिने साथ बीबाई 2 कि अश्लम नहीं है इसके तिकने स but के कदर जार इसका लेक्ट्रिक कितना कि अब हमायां थे क्लीक यहां पर फ्रीम स्यां विल्कर तो यहां पर था-तर और सिद्ध्र कितना यहां अंदर पहले तो में Net Potential क्या हो जायेगा वी नॉट प्लस भी तहीं लुट नॉट क्या है यहां का पुटेंशिल वी क्या है यहां का पुटेंशिल ए तो Greek पी नोट क्या हो जाएगा विटे इनॉट इंटू यह जोichte इनॉट कितना टू यह इसकी ठीक में साहि बागी बचा कितना कुछ फाट ये बचा कुछ पाट ये बचा तो ओफ ल्बारोल फाट कितना ऑच जिसमें एलेक्रिजुक्रिक फ्येनलट माइनस अहा लृष हुआ प्लस वी कितना है वल्बुपाइबğimizete तो इसे थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं, तो v equal to e not, यह तो d by 2 होजाएगा, d by 2 plus e d by 2, अब आगे करते हैं, इसको, अब आगे सुनू, d by 2, d by 2 दुनों में common हैं, तो उसे भार निकाल सकते हैं, वैसे common, तो v is equal to dy2 को हम common निकाल लेते हैं अंदर क्या बचेगा बिटा अंदर बचेगा e not plus e ठीक है e not कितना है बिटा e not होता है sigma by e not की value क्या होती है e not की value होती है sigma by epsilon not और e की value क्या हो जाएगी sigma upon k epsilon not ठीक है यह आपको समझाया हुआ है कि अगर dielectric medium रख दिया जाएगा तो electric field क्या हो जाता है one by k times हो जाता है तो यह sigma upon epsilon not और यह सिग्मा अपॉन के epsilon not तो सिग्मा अपॉन के epsilon not को बहार निकाल लेते हैं बिटा तो d by 2 sigma upon epsilon not यह अंदर क्या होता है one plus one by k ठीक है तो सिग्मा क्या होता है q by a होता है तो अभी आगे रखेंगे q by a आगे रखेंगे चलो यहीं पर रखेंगे बी की वेल्यू क्या जाएगी d upon q by 2 sigma की वेल्यू रखे q by a और यह epsilon not हो गया था और यहां सॉल करेंगे तो k plus one upon k यह क्या है यह potential निकल आया अब हमें capacitance निकालना तो capacitance क्या होता है q by v होता है ठीक है तो q तो हमारे पास q है वी कितना है वी इस पूरे को रख देता है तो क्या हो जाएगा d q by 2 a epsilon not और यह अंदर k plus one by d ठीक है तो यह के से q से q cancel a epsilon not ऊपर चला जाएगा मतलब यह के वी उपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा तो c की value क्या हो जाएगी बैटे तो ऊपर चला गया a epsilon not ऊपर चला गया ठीक है और यह के वी चला गया उपर नीचे क्या बचा बी बचा और रैकेट में के प्लस बचा अचा देखो जो यह वाला पार्ट है जो कि यह वाला पार्ट है यह वाला पार्ट इसको मैं के लिग देता हूं सी नौट लिग देता हूं सी नॉट का मतलब जब फ्रीपेस होगा उसके बीच में तो c is equal to 2k के यह किन नॉट अपान k प्लस यह हो गया क्या यह होगया क्या यह हो गया का पसे टेंस यह क्या हो गया यह हो गया यह पासे तैन्स थिक है जब हमने क्या किया बीच में एक डायलेक्टिक मीडियम रखा जिसकी थीकनेस केतनी थी बीबाई टू के बाराबर थी ठीक है चलो नेक्स कोशन करते हैं पुर्टा नेक्स कोशन क्या रहा है दा एक्विवलेंट क्या पसेटन ऑफ दे अब ट्रीज और भी इनके बीच में नेट कापसेटन कितना गीवन है एक केपसेटन गीवन है फूर माइक्रो फारेट ठीक है मैं एक्सकापसेटन के नें तेको दिसमें एल सिर्इम या उता एवन लिए सी फ्लस में लिए च्टी मिटमिया अलगी टू 20 ठीक है तो इसको solve करते हैं 1 by C2 यहाँ पे LCM आ गया 20 यहाँ गया 4 5-1 यह जाएगा 4 1 by C2 की value गया जाएगी 4 by 20 कटते हैं तो 1 by 5 कितना हो गया 5 तो C2 की value कितना हो हो गया है 5 µ तो इसके अक्रॉस जो कितना 5 µ तो पहले वाले पार्ट में तो यही पूछा वाता आगे क्या कर रहा है चार्ज ऑन इच एफ 12 बैटरी को अगर इसके साथ अगर हम 12 वोल्ट की बैटरी को अगर कर दें कितना 12 वोल्ट की बैटरी को करेंट कर दें तो इनके अक्रॉस चार्ज निकालना है अब जरद सुनो चार्ज निकालना है तो चाज क्या कैसे निकालांगे यह यहां पे घृच यह जाएएस ऩब कितना है तो charge is equal to किटना हो जाएगा Qquasibweak हो किल चुने क्यों City अनको किटना है four wy कितना है वेल् sleep Q की value कितने जाएगी 48 micro kulam क्या हो जाएगा 48 micro kulam हो जाएगा ठीक है तो सबस्क्रीज मैंक्रोइड उसमें भी 48 micro kulam हो और 5 micro farad वाला तो उसमें भी 48 में दोनों के दोनों सीरीज में लगेवें तो सीरीज में चार्ज क्या होता है यह थे सब्सक्राइब में यह नवन के लिए तो आगे क्या है किया रहा है तो अदे ले हैं क्या होटाई cv दो वी इग्ल्स तू क्या हो जाएगा क्यूंग आई राह लगे अब देखो पोटेंशियल पहले वाले की प्र Starbucks प्रॉटेंशिल नीकालना इसके डलत आठास प्रॉटेंट किगतना माइक्रो कुलाम मैं इसको कटते है तो यह जाएगा 24 कि इसको काटिंग तो यह कितना हो जाएगा 10 कितना जाएगा 2.4 वोल्ट तो इसके अक्रॉस पोटेंशल कितना 2.4 वोल्ट अब इसका जो सेकेंड वाला है इसके अक्रॉस कितना होगा इसके अक्रॉस तो इसके अक्रॉस 2.4 है इसके अक्रॉस चाहिए तो कुल कितना था eating बारा में इसका उसका इसका पटेशल गटा देते हैं तो कितना आएगा यह एका नाइंट कॉइट सिक्स म३ इसका क्रास्य पूटेंशल फॉट हो हुट है ठीक है दो नेक्स कोशन करता है विटा में यह है अब सुन क्या था आद अब सुन हुट्ध debate the energy of a capacitor energy of a capacitor varying with its capacitance is shown मतलब energy और capacitance का बीच का graph given है तो देखो यह भी U versus C का graph है दोनों के दोनों U versus C के ही graph है तो दोनों के दोनों U versus C के ही graph है अब देखो क्या है क्या क्या रहा है find in which the graph charge constant है मतलब इन दोनों में से कौन से ग्राफ में charge constant है और दूसरे वाले में इन दोनों में से कौन से उस वाले में potential constant है तो पहले मैं energy के सारे formula लिख लेता हूँ energy के कितने formula पढ़े थे आपने एक आपने पढ़ा half C V square पढ़ावा एक आपने पढ़ावा half Q square by C पढ़ावा और एक आपने पढ़ावा half Q V ठीक है तो energy के यह तीन formula है यह वाला हम use नहीं करेंगे क्यों नहीं use करेंगे क्योंकि हमारे पास यहां अब मैं इन दोनों को यूज करूंगा तो यू इसकोस टू हाफ C V square और दूसरा है यू इसकोस टू हाफ Q square by C अच्छा आप क्या रहा है कि पोटेंशल से अगर यह पोटेंशल से मुझा हो जाए अगर अच्छा अगर चार्ज अपर है कि से से क्those से तो इसको मतलब यह सब curly यह इस का ग्राफ है यह जिसमें पोटेंशल से मुझार इसमें पोटेंशल कोंस्ट इंट तो यह क्या इसमें क्यों कि यहां पर दिख रहा होगा यूदारेक्ट प्रपोशनल आ रहा है चार्ज इस तरीके का ग्राफ थी कि तो यह था चार्ज का जिसमें चार्ज इसवाले में किया है इस वाले में potential constant है चलो next question क्या रहा है question में find the ratio of potential difference that must be applied across the parallel and series parallel and series combination of the two capacitors c1 and c2 with their capacitances in the ratio देखो क्या क्या रहा है कि आपके बास दोर एक ट्रगता है इनकी रेशु Sure के 1.2 x Kit यह हैं कि में मालाले सीरीशा कितना होगा है . पाइन पर ॡशली करें कि में किस रेशॉट को यह करना है ठीक है किस केस में कब जब इन्हें हम पारलल में लगाएंगे और सिरीज में लगाएंगे और यह कंडिशन देरेक्ट है दा एनर्जी स्टोर इन टू केसे इस दा सेम दोन में क्या है एनर्जी सेम स्टोर हो रही तो मैं क्या लिखता हूं सिरीज वाले की एनर्जी हाफ cp vp का स्क्वार हाफ से हाफ कैंसल अब देखो सीरीज में कितना आ रहा है क्यापेसित तो सीपी तो सीरीज में कितना आएगा तो सीएस की वैल्यू क्या होगी सीरीज में कितना हो जाएगा यह सीरीज में सिंपल सा है बहुत आसान होता है पैरलल में तो डिरेटली क्या घरतो आप जोड़ो पैरलल में फेक है तो पैरलल में कितना है पैरलल में है आए सी प्लस मतलब सी थी यह पैरलल में तो सीएस की वल्यू कितनी है तो अब इसकी वेल्यू निकालनी है तो सीएस की वेल्यू कितनी है सीएस कितना है टू सी बाइट थ्री वी एस का स्कुर माथ एक सीएस कितना है ट्री वी किका स्क्वार सी से सी एंस वे जाएगा वी एस का स्कुर अपाउन वी पी का स्कुर यह थ्री एधर मिल्टिप्लाइब हो जाएगा तो 9 हो जाएगा और यह 2 अगर्ण तो दोनों साइड में रूट लेंगे तो वी एस अपान वी टी रों से यह हो जाएगा थी और नीच हो जाएगा रूट हमें यही पुछा था पोतेंशल का रेशो पूछा था तो पुटेंशल का रेशो कितना आगी तो नेच्ट कोशन करते हैं कि नेक्स्ट्ट्ट्ट्शन है है कि अधस्सिम्लर ने के लिखा रहे हैं इफ एन सीमिलर तो डॉप्स अफ मर्कृरी इच अफस्ट परस्टन्स मतला हमारे पास क्या है एन ड्रॉप सैंघ मर्कृरी ही उन्का क्या श्रीक इतना है capacity मतलब C capacitance की बात कर रहा है surface charge density कितना सिग्मा energy कितनी है और potential कितना बी combine to form a big drop ठीक है तो यह एन मरकेदी के drops क्या कर रहे है combine हो रहे है combine होके एक बड़ा drop बना दे रहे है then calculate the capacity मतलब बड़ी जो big drop होगी उसकी capacity find करना मतलब उसका capacitance find करना है दूसरा क्या find करना surface charge density find करना energy find करना potential find अब देखो क्या है जब n number of drops जब n number of छोटे-छोटे से जब drops क्या करेंगे बिटे जोड़ेंगे इस तरीके से जोड़ेंगे एक बड़ा drop बना देंगे यह ठीक है माल लेते हैं इंड ड्रॉप्स का radius कितना है आ रहे है इस बड़े drop का radius कितना है capital R ठीक है तो इनका जो total volume होगा और इसका जो volume होगा वो क्या रहेगा सेम रहेगा तो एंड ड्रॉप्स का volume total volume कितना हो जाएगा पाई से पाई कैंसल तो आर दोनों साइड में रूट ले लेंगे तो आर की वेल्यू क्या जाएगी तो एंड की पाउर वन बाई थी हो जाएगी और यह आर तो जो बड़ी आर होता है स्वेर का थेट्ड टो आर की जगह हमें क्या रिक्टना है थै कि जागा ऑसका रीडियस रख देना तो फूर तो यह थो 4 pi epsilon not क्या था एक small drop का capacitance था तो एन 1 by 3 यह थी टिक है तो यह क्या हो गया capacitance पहला काम हमने क्या find कि a capacity find करना है अगले part में क्या find करना है अगले part में आ युनिट एरिया अच्छा टोटल चार्ज टॉटल हें कि एंक इंकूट कि चोटे कि टॉटे सटीके रहें प्रहें पें एर्या क्या जाएगा और आगर फोर के आर रकेंगे तो सिगमा कि वेल्यू का जाएगी एं क्यू अपान पॉर पाइब आर स्क्वाइर करें तो यह जाएतका ए एंप की n q यह जाएगा n की पावर 2 by 3 और यह हो जाएगा 4 by r square यह क्या हो चुका यह हो गया सिग्मा यह क्या है सिग्मा यह पूरा क्या सिग्मा यह हो गया सिग्मा डाश उगोस टू एन अपान n की पावर 2 by 3 इसको solve करेंगे तो overall हमें n की value क्या मिलेगी बच्चों overall n की power मतलब क्या मिलेगी n की power 1 by 3 मिलेगी और यह क्या है यह सिग्मा ही तो है जो पहले सिग्मा था क्योंकि चार्ज पर यूनिट एरिया था न तो यह नया सफसेश चार्ड टेंसिटी हो गया ठीक है नया सफसेश चार्ड अशेटी भी हमने फाइंट कर लिया आप और जी फाइंट लेना है तो एनडेजी का फॉर्मला क्यों होता है हाफ अनेर지 वहता है हाफ कि यू स्कॉआर क्यों क्यों होता है q2 by c होता है न तो हाफ n q2 by c ठीक है क्यापसिटर्स अभी फाइंड किया था डारेट रख देते हैं हम value को तो डाश ठीक है तो यह जाएगा half n square विजाएगा q square upon c c की जगह क्या रखना है n की power 1 by 3 तोड़ा सा और अर्रेंज करते हैं इसको तोड़ा सा और अर्रेंज करते हैं बिटा इसको तो यू डैश की value क्या जाएगी n square by n की power 1 by 3 तो यह हो जाएगा 1 by 2 q square by c तो यह क्या हो गया यह तो पुरानी energy होगी u अच्छा इनकी power को solve करेंगे तो u डैश क्या हो जाएगा यहां square है यहां 1 by 3 है तो square में से 1 by 3 करेंगे minus तो क्या हो जाएगा n की power 5 by 3 और यह पूरी energy ठीक है तो नए जो big drop होगी इसकी energy क्या होगी इतनी अब एक और चीज़ find करने को क्या रहा है क्या find करने को क्या रहा है potential भी find करने को क्या रहा है जो big drop है उसका potential find करना तो potential यहां पर point कर लेता हूं है ठीक है तो चलो देखो potential क्या होगा आपने पड़ा कि वी इस इकोल स्टू वी डैश इस इकोल स्टू कि 1 by मतलब के क्यू डैश बाई आ यहीत होगा ना दैश यह एन क्यू लिग जेता है ना रहता है क्या है एन एन क्यू बाई आर ठीक है क्या होता है कि वन बाई फो पाई एपसलेडर क्यू बाई आर होता है तो मैंने एन क्यू रग भी हो रही है ठीक है तो वी डैश जूगल स्टू के क्यू आर की वैल्यू यह रखनी है एन क्यू आर की जगह क्या रखेंगे प्यटे एन की पावर वन बाई थ्री ठीक है तो वी डैश जूगल स्टू आन अपाउन औंजी पावर बाई थ्री करनें की पावर को रखेंको स्ट क्यू थी ऑपर यह और है एगा और यह पुराना पोटेंचिल यह नया पोटेंचिल हो जाएगा लू शेयाग्डर इस धू Fi जो línea यह है तो क्या रहा था कोश़्ट्प आपके और रहा आपने उनको जोड के क्या बना दिया एक bleg plus बनाधिया उस wage devoted करना था सब्सक्रिक्षाइब करनीद मिंद करने 14छ थी कंटेंशिल उस था तो मैंने क्या किया है यहां पे जो small drops हैं उनका volume और big drop का volume equal रख दिया और बड़ी drop का radius निकाल लिया और उसके हिसाब से given values को find कर लिया मतब जो भी हमें find करना था unknown values को उन्हें find कर लिया ठीक है चलिए next question क्या रहा है बिटा है नेक्स कुशन है तो एक्सेय का यह नेक्स पर्लेल प्लेट कर चेपासिटर इस तूड डिजाइन और फिफ्टी माइक वाय क्रोफाइर एलसारी पीको फिरेड और वहल्टेज रेटिंग श्यक्रा मैं थुदे को वोल्टेज कितना गीवना बच्चों हमें वोल्टेज की व है हमें थाउजन मोल्ट एक है कैपसेटेंस कितना गीवन है फिफ्टी पीको फार्ड एक है एंड वोल्टेज रेटिंग वाट इस अ मिनिमम एडिया ऑफ दे प्लेट इस रिक्वाइड इस पेस्पेस बिट्विन अप्लेट्री फिल्ड विट दा एलेक्ट्रिक कॉंस्ट्ट कि वल्य विकितना भूमें ऐलेक्रिक कॉंस्टेंट काँऊएंड वजी फोर गीवन है लेक्रिक फिल्ड कितना एक है टेन टो बहुँद 106 । हमें एरिया फाइड करना या निमें थाईल्य वाइड पता है ह। पता है पोटेंशल पता है तो मैं चार्ज की वैल्यू निकाल लेता हूं क्यों हो जाएगा सी वी तो सी वी हो जाएगा तो क्यों कितना है बिटा क्यों है हमारे पास मतलब सी कितना 50 है और मतलब यह 10 to the power – 12 लिंटियाता है एंटु वी कितना है थाउजण वी थाउज़न लगे हो यह पास थी तो यह टोटल टो पास फ्री और यह मिला है तो इसको कितना जाएगा 5-10 यह हम मिला इतना कुलाम हमें चार्ज मिला थी यह अब हमें एरिया करना है तो मैं electric field का formula लगाता हूं parallel plate की बीच में electric field कितना होता है e is equals to sigma sigma upon epsilon not होता है लेकिन dielectric भी रखा है इसलिए 1 by k हो जाएगा ठीक है सारी values हमें given है और sigma क्या होता है q upon a होता है area के epsilon not हमें यहां से area की value find करने हैं तो क्या होगा q अपान e आग जाएगा कि इन्टू के हो जाएगा इन्टू epsilon not ठीक है तो क्यों कितना है फाइफ इन्टू टू दी पार माइनस एट और यह कितना है टेन टू दी पार शिक्स के कितना है फोर के कितना गीवन है फोर गीवन है और epsilon not कितना होता है 8.85 इंटू 10 दी पार माइनस 12 ठीक है तो पहले पावर्स को सॉल्ट कर लेते हैं तो यह काटिंग इससे टेन टू दी पार माइनस 6 हो जाएगा अच्छा यह उपर माइनस 8 है नीचे माइनस 6 है तो इसको काटिंग है तो ऊपर कितना जाएगा 10 दी पार माइनस 2 हो जाएगा तो आपके पास क्या बच्चेगा 5 अपान 4 इंटू 8.85 और उपर 10 दी पार माइनस 2 भी है तो इसको डिवाइट करेंगे और कितना आएगा फाइनल आंसर हमारे पास आएगा है तो यह क्या हो गया यह एड कि वेह नहीं किसन सफीर करते हैं कि क्या है नेक्स कोशंट में किवन तू क्या चापासिटर नहीं चीटिए और क्नेक्ट इसरीज तो उनका सिरीज में जोड़ा तो उनका नेट कितना था 3-Micro-Farreth था और वन चनेक्टे इन पर्लम ने चनेक्ट है तो कितना था । ऐंचल कि तो लीटविडर सी वन ची तो सीरीज में क्या होता है 1 by सी इस इको लस्टू सीवन क्लस सीटू यह जाएगा एक तो इसको स्प्लिफाई करते हैं तो वन बाइस जाएगा सीटू प्लस लिए अपन सी टू ठीक है तो रेशिप्रोकल भी कर लेते हैं तो सिरीज में क्यों जाएगा सीवन c2 upon c1 plus c2 ठीक है इसकी value कितने ही वाए नहीं तो 3 is equals to c1 c2 upon c1 plus c2 ठीक है cross multiply करते हैं तो 3 c1 plus 3 c2 is equals to c1 c2 ठीक है तो हमें एक expression यह मिल गया अब दूसरा क्या है अब एक expression find करते हैं प्रेल में क्या होता है c1 plus c2 यह होता है यह होगया 16 c1 plus c2 की value कितनी है c1 plus c2 की value है 16 ठीक है अब क्या कर रहेंगे आप यहां से simplify करना है एक मिनट है यहां पर मना है जाबार कर दिया है इस पूरे की value मैं 16 रख देता हूं यहां ठीक है तो यह वाला स्टेप हटा देता हूं है यहां से रख लिख लेता है ठीक है तो यह जाएगा थ्री अधिकोस टू सीवन सीटू अपॉन यह जाएगा 48 अजिवन सीटू की value किसके बराबर आ रही है 40 आप सारी मिल्टिप्लाइब क्या कर सकते हैं अब इन दोनों में से कोई सब्सक्राइब कर लेते हैं या फिर यूज कर लेते हैं यहां से सीवन की value निकालता हूं तो सीवन की value कितनी हो जाएगी 48 अपॉन सीटू हो जाएगी यह सीवन की value और से उठाके यहां पर जाते हैं तो यह जाएगा कितना इसको मिल्टिप्लाइब कर दिंगे तो 16 c2 is equal to 48 प्लस रीटू ठीक है तो इसे और सिंप्लिफाइब करते हैं मतलब अर्रेंज करते हैं तो सीटू का स्क्वाइर यह माइनस में आजाएगा माइनस 16 c2 और यह प्लस 48 प्लस रीटू एक वाड़र्टिक एक्क्वेशन बन गई है आप इसको श्रीधर रायचार लगा के सॉल्व कर लेना अपका आंसर आजाएगा सीवर टू मिल जाएगा और इसी तरीके से इन दोने में से किसी एक value में पुट कर देना मिल जाएगा ठीक है उसी वन की value भी मिल जाएगा अच्छा यहां पर हमने जो इक्वेशन सॉल्व करने थी इससे बेटर मैथट भी तो होगा ठीक है तो मैंने यहां पर थोड़ा सा मेथट थोड़ा सा वैसा यूज कर लिया आपको और भी मेथट्स आते हो छोके घ्राओं गया आसान से मैथट तो आप उन आसान वाले मैथट से सॉल्व कर लेना तो इस अचनेक्स करते हैं पिटें नेक्स वोड़ा है तो डियूज क्या रहा है विक्मे दौनों को सिर्था रहों अक्रॉस एक यह है और पिटा एक यह है ए तेक है इसका यह है शह है मांसरोय है मांसरोय है कुछ इस पीपल्स प्रदेटश कैना ऩिरीज में लगाया या भी है अब क्या पूछ है मता रहाइं कि इसे कर्üssel आधाने कितना तो गोल्ट हैं और हमें इसका वांद करना है क्या पूरी बैटरी का अब देखों कि इसके अक्रॉस पूटेंशल कितना है तो इसके अक्रॉस मैं क्या निकाल लो चार्ज निकाल लू क्या होता है सीवी क्यों कितना है सिक्स्राइब कितना है वहां से चर्ज जा रहा तो दोनुमें क्या जाएगा बराबट जाएगा सिरीज में लगे वें। है तो यह पिए चार्ज कि परापट तो इसमें भी 12 मायक्रो कुलम में अब इसका पॉटेंशल करना है तो तो बीटु की व्ल्यू फाइंड टरेंगे तो क्यों जाएगा क्यूंद कितना है 12μc2 12μF है ऐसको तों कि कर दो कितना कितना है वन वोल्त इसके क्रॉस्स वोल्ट इसका वन वोल्ट है तो पूरह बैटरी का कितना हो जाएगा बैटरी का बैटरी नेट होता चयाईगा तो प्लस वन कितना हो जाएगा थीक है यह बहुत आसा तो बैटरी का मतलब टोटल बैटरी का जो स्टोरेश था वह कितना था थी वोल्ट ठीक है लो नेक्स्ट करते है बेटा चलो देखो क्या रहा कोशन है एक पार्लल प्लेट क्यापसिटर है है क्या टाल्च कितना सी कितना है इसका गपर टंस बेटा से झैटेकर है उसका कैसर है अब इस फिल्ड विद डाइलेक्टििक आशिक Charge किया ल收क किया था इसी है किया आशित्या गया थे लाइक्षित आट है लोट ये टेंटर-श大家 कि अब जब उसको हाफ फिल्ड किया गया तो उसका क्यापसिटन्स कितना हो जाएगा वह क्यापसिटन्स हो जाएगा तो सी डैश मान लेते हैं यह हो जाएगा एपसालन नॉट बाइट एडी में माइनस दी प्लस दीवाइट के यह हमने पूर्मला पड़ा है यहाँ पर दीवाह तू है तो रख देते हैं टी की जगापर वाइट व्लीवाई डू टू तो एपसालन नॉट दी यह क्या रखेंगे भी तू रखेंगे ब्लस दीवाई इसको सॉल करते हैं तो सी डाइश क्या में लेगा एपसाल एन नॉट यह तो जाएगा डी बाइटु यह डी बाइटु हो जाएगा यह भी डी बाइटु के तो डी बाइटु दुनों में से क्या निकल जाएगा तो क्या निकल जाएगा तो सी डाइश क्या जाएगी एपसाल एन नॉट डी बाइटु क्या बचा विटा अंदर वचा वन प्लस वन बाइट के यह तू ऊपर चला गया तो सी डाइश क्या जाएगी तू ए एकसाल नॉट बाइट यह जाएगा कितना अब वन मतलब के प्लस वन बाइट के अच्छा पूरे की जगए क्या रही यूज कर लूंगा मैं सी तो सी डाइश इस उगल स्टू टू सी और यह यहां से के ऊपर चला जाएगा अब हमें परसंटेज निकालना तो परसंटेज इंक्रीज में क्या हो जाएगा तो परसंटेज में क्या हो जाएगा ना थैणा चपर खिंस एक फानर रती समट्राना धन पहरां परणर कर आप सब्सक्त्रीत और तू उल्मिस ओंगे तो लिए भ्लम सुरह पाईव भाइटेज लीकंज तो इसको दिए। इसको हम लिख देता है फाइब बाइब थ्री कि सी माइनस सी अपॉन तो यहां से सभी से कॉमन निकला आएगा तो उपर से कॉमन निकला फाइब बाइब से कनल को टो शॉल परेंगे कि रहाएगा है तो 252 x 302x कि इतना हो जाएगा बिटा यह जाएगा टू हंड़ेड वाई थी तो इतना आएगा इतना इंक्रीज हो जाएगा क्या तो नया कोशन क्या रहा है अब पर्लेल प्लेड कापाशेटर पार्लाल प्लेड क कापसेटर गीवरे दिश्में एरिया कि है तो इसका कितना था सी नॉट यह कितना है एट पीको वारेट तो सी नॉट की जगह क्या है ए अच्छा पहले आगे देख लेते हैं आगे क्या क्या रहा कुछ नहीं क्या क्या रहा है तो यह हमारा क्या नॉट की जगह क्या था एपसालन नॉट इसकी वैल्यू है कितनी एट पीको फारेट अब जो नया क्या क्या रहा है क्या है कि रीच में द्रूप लेघिए गया तो डिया दाइलेचिक्रिक मीडियाम भरने पर के टाइम रहा हुआ ठीक है कंप्लीट्टी बहरा हुआ है ठीक है और डिस्टन्स को क्या किया गया ठीक है तो यह यह हो जाएगा तो यह फला जाएगा तोौ टो शी-डाश क्या है सी नॉट, तो सी डाइश की वेल्यू क्या हो जायेगी बच्छों, तू इन्टू 6 इन्टू, इस कुरे की वेल्यू कितनी है, 8 तो ये हो जाएगा, 96 Pico Farad तो इसका कैपसेटन्स कितना हो गया पैटे, 96 Pico Farad हो गया, तो ये हमने कुछ कॉछ टेंस किये, capacitance पे based ठीक है तो आज के इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे बिटे नहीं वीडियो में मिलेंगे capacitance के कुछ और questions के साथ तब तक बने रहे है जवालपा coaching classes के जाथ और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ठीक है ताकि उनको भी help मिल जाए इसे ठीक है बिटे तो आज के लिए इतना ही करेंगे students बाई बाई